Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्डिबल जीरो कोविट पॉलिसी अपनाई गई है, उसके विरोध में लोगों ने यहां पर अलग अलग तरीका निकाल लिया है, जैसे कि आप देख सकते हो, यहां पर आपने एक बहुती फेमस जो मैं कह सकता हूँ, सॉंग है, डिस्को डांसर का, काफी पुरानी मुवी थी, उसके अ का जो 2024 का बैच है, यह लांच हो चुका है, अगर आप इसके अंदर एंवर्मेंट लेना चाहते हैं, तो हमारे Study IQ अप पर जाएए, और वहां पर जो अंकित लाइव कोड है, उसको इस्तमाल करिए, ताकि यह जो पुरा कोर्स है, वो आपको सबसे कम दाम पर मिल सके, इसके लाइफ क्लासेज हो गया, नोट्स हो गया, आंसर आइटिंग प्राक्टिस हो गई, मेंस एक्जाम के लिए, साथी साथ यहां पर जो mentorship होती है, कोई दिक्कत है, प्रॉब्म है, कभी भी आप अपने mentor से पूछ सकते हैं, इसके अलावा अगर आप MCQs attempt करना चाहते हैं, तो म सबसे पहला जो केस है, जो चाइना के अंदर वुहान में आया था, और उसके बाद से अगर आप देखोगे, तो चाइना में जब भी कोई केस आता है, तो वहां की जो policies अपनाई जाती है, चीज इंटिंग के दोरा especially बताया जा रहा है, वो है zero COVID policy, मतलब कहीं पर भी एक पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं अलग-अलग माध्यम से, ताकि सरकार का ये जो decision है, lockdown का, इसको खतम किया जाए, और उसमें जो एक सबसे interesting तरीका यहाँ पर लोगों ने निकाला है, वो ये है कि 40 साल पुराना, four decades old जो song है, हिंदी song है, वो यहाँ पर एक national anthem की तरह सामने आया है, प्रोटेस्ट anthem की तरह सामने आया है, लोग इसका इसका इस्तमाल कर रहे हैं, और ये song कौन सा है, 1982 में जो film आया थी, डिस्को डांसर, उसमें आपने सुना होगा, बपी लहरी के दोरा ये song आया गया था, जीमी जीमी आजा आजा, ठीक है, काफी जादा, in fact मुझे तो जो anger है, उसको express करने के तरह पर क्यों इसको इसको इस्तमाल कर रहे हैं, देखो इसका कारण ये है, क्योंकि चाइना के अंदर जो language है दोस्तों, ध्यान रखेगा इसको Mandarin कहा जाता है, तो Mandarin में यहाँ पर एक इसी से मिलता जुलता जो शब्द है, जीमी जीमी से, ये है आप जैसे लोगों के पास अनाज नहीं है, चावन नहीं है खाने को, और इसी को देखते हैं, यहाँ पर इनको ये सौंग मिल गया है, जीमी जीमी आजा आजा, जिसके माध्यम से वो दिखा रहे हैं, कि give me rise, मतलब कि आप ये lockdown लगा कर क्या कर रहे हो, मेरे पास चावन नहीं है खाने को फिर भी इतना strict lockdown यहाँ पर लगाया जा रहा है, और इसलिए कई सारे जो users हैं social media पर, आप वहाँ पर social media आप देखोगे जो tik-tok है, उसका नाम है doyn, तो वहाँ पर ये कहा जाता है, तो इस song के माध्यम से यह वो mock कर रहे हैं सरकार को, कि हमारे पास जो essential food items हैं, वो गाना है, वो काफी popular हुआ था, वो सब आपको देखने को मिलेगा, मैं उसमें नहीं जाओंगा, लेकिन मिधुन चौकरवर्ती, यह movie में थे, यह dance आपका कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर जो question यह आता है, कि आखिरकार चाइना में चल क्या रहा है, देखो यहाँ पर जो वी इसका जो शहर है, वुहान शहर, जहाँ पर पहला केस आया था, कोविट का, वहीं पर पूरी तरह से lockdown लगा दिया गया है, तो वहाँ पर बताया जा रहा है, कि आप रेस्टोरनेंट में जाकर खाना खा सको, इसके लबावा वहाँ के देश का जो सबसे वड़ा iPhone फैक्टरी है, जेंगजाओं में, वहाँ पर flights बहुत कम कर दी गई हैं, कई सारे जो बच्चे हैं, वो classroom नहीं पहुँच पा रहे हैं, तो ये सारे situation देखने को मिलेगा, और इसलिए लोग जो है, वो बहुत जादा नाखुश होगा है, इन फैक्ट आपको याद भी होगा, कि से दुनिया से cut-off हो गए हैं, और इसलिए बार-बार जो anger है, वो आपको देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पर एक और चीज ध्यान रखेगा, दोस्तों कि जब भी कोई protest में आपको पता रहा था, कोई चीज होता है, तो यहाँ पर जो Chinese authorities हैं, उसको हटा देती हैं, तो य यहाँ पर उनको संदेश दे सकें, दिखा सकें, कि हम यहाँ पर पर परिशान हैं, इसके अलावा मैं आपको यह भी बता दूँ, जो वहाँ की local officials हैं, जो authorities हैं, वो यहाँ पर pressure में है शी जिन्पिंग के, शी जिन्पिंग चाहते हैं कि COVID-0 policy अपनाई जाए, COVID-0 policy का मतलब है कि कहीं पर भी एक भी case नहीं होना चाहिए, अगर कहीं पर कोई case आता है, तो तुरंत उसको lockdown में डाला जाए, यहाँ पर quarantine center में डाला जाए, उस area को lock कर दिया जाए, इसको कहा जाता है COVID-0 policy, तो यहाँ पर क्या है न कि शी जिन्पिंग के दौरा, वहाँ की सरकार के दौ लोकल गवर्मेंट्स को, पुलिस को निर्देश दिया हुआ है, कि आप restrictions लगाए, लेकिन ऐसा ना हो कि लोग भी गुस्ता हो जाए, मतलब आपको restrictions लगाना है, तो इसकी वज़े से क्या हो रहा है, कि यहाँ पर जो पुलिस है, वो directly communicate नहीं कर रही है, लोगों से, वो क्या में तो ये भी पता चल रहा है, कुछ लोग यहाँ पर offices जा रहे हैं, अपने office काम करने जा रहे हैं, और जब वो घर लोट रहे हैं, तो पता चल रहा है कि उनके घर के आसपास जो पूरा area है, उसको lockdown लगा दिया गया है, ये सारे situation आपको देखने को मिलेगा, और ये सारी तब हुई हैं दोस्तों, आपको याद होगा, अभी पिछले महने की बात है, Communist Party जो Congress हुआ था, उसमें शी जिनपिंग ने बढ़ चरकर ये जो COVID-0 policy है, उसकी तारीफ की थी, कहा था कि किस तरीके से जो चाइना है, वो successful रहा है, COVID-0 policy, क्या वो चाइना continue करेगा, खतम करेग काफी बड़ा जटका लग रहा है, डैमेज हो रहा है, चाइना को एक प्रकार से आप कह सकते हैं, जहां तक COVID-0 cases की बात है, चाइना के अंदर तो मैं आपको बता दूँ, अभी रिसेंट्ली संडे तक जो cases आये थे, वो अचानक से बढ़ गए, 802 cases से बढ़ कर 2675 हो गया, इनफर्ट ये भी आप देख पाओगे, यहां पर आपको पिछले तीन महने का ग्राफ देखने को मिल रहा होगा, तो यहां पर यह जो cases बढ़ा था, यह शंगाई का जब पूरा समया आया था, शंगाई में lockdown लगा दिया गया था, वो आपको देखने को मिलेगा, और अब वापस से यहां पर cases बढ़ आया, और इसी की वज़े से zero covid policy के तहट, जो cities है चाइना के, उसको पूरी तरह से lockdown लगा दिया गया है, और जैसे lockdown होता है, मैंने आपको बताया, कि तुरंत action में आ जाती है, पुलिस, यहां पर लोगों को quarantine center में भेज दीती है, मतलब लोग डर रहे हैं बताने से, कि यहां पर उनको covid है, तो यह पूरा हाल है, दोस्तों, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, कि पूरा मामला क्या चल रहा है, क्यों आखिरकार जो Jimmy Jimmy song है, वो popular हो गया है, अचानक से China के अंदर, और जाने से पहले एक interesting question, क्योंकि हम disease की बात कर रहे हैं, क बाकि अगर आपको PDF यह तो टेलिग्राम पर आईए, अलग-लग social media पर अप्जूड पाऊ गया, और जैसा मने बताया, UPSC की त्यारी आप कर सकते हैं, by using the code ANKITLIVE, ताकि सिर्फ 19,000 में यह पूरा कोर्स आपको मिल जाए, I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, मिलता हू UPSC live foundation course is for premiums as well as for means, it provides live classes, live doubt clearing session, PDF and PPT notes as well as handwritten notes and many more at a very affordable price, I am very much thankful to the StudyIQ for such a great platform and I am also very much thankful to my mentor for helping me, for clearing my doubts and for providing me a good advice, thank you StudyIQ. StudyIQ IS, अब तयारी हुई, affordable